हेलो गाइस, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। ये है Liqui Moly का फ्यूल सिस्टम क्लीनर और हम आज मैं आपके लिए इसी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। एक्चुअली जो इस टाइप के प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें हमें ओपन करने में बहुत प्रॉब्लम आती है, तो हम आज मैं आपको यही बताऊंगा कि इन प्रोडक्ट्स को कैसे ओपन किया जाता है। सबसे पहले देखिए, आपको यहाँ पे मार्किंग दिख रही होगी। देखिए ये वाली जो मार्किंग है ये दोनों साइड आती है, ठीक है। ये जो दोनों साइड मार्किंग आती है इन्हें हमें दोनों तरफ से प्रेस करना पड़ता है अंदर की तरफ, देखिए जैसे लाइक दिस, ठीक है। इन दोनों को हमें प्रेस करके एंटी क्लॉकवाइज मूव कराना पड़ता है। जब हम इन्हें एंटी क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो आपको एक हर्डल दिख रही होगी नीचे की साइड, एक्चुअली ये वाली जो हर्डल है यहाँ पे। अब जब इनको हम प्रेस करके मूव करेंगे तो ये हर्डल को ईजिली क्रॉस कर लेगा, हर्डल के पीछे से निकल जाएगा, ठीक है। हर्डल के पीछे से निकल जाएगा तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए हमारी कैप भी इजीली ओपन हो जाएगी। अभी देखिए ये कै-, अपनी कैप ओपन हो चुकी है। उसके बाद में क्या आता है कि इसमें एक और सेकेंडरी सील आती है अंदर की तरफ, जिससे कि लिक्विड स्पिल ना हो या फिर, अ, जो भी है एज ए मतलब जेन्युइन हो, मतलब इसकी पहचान है, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो आपको ये रिंग दिख रही है इसको पकड़ के अप साइड खींचना पड़ेगा। एक्चुअली ये तो पहले से निकाला हुआ है मैंने, तो, अ, ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना पड़ा, ईजिली निकल गया, लेकिन आपको थोड़ा सा फोर्स लगाना पड़ सकता है। इसके बाद हम अपने प्रोडक्ट को इजीली यूज़ कर सकते हैं, अपनी बाइक के पेट्रोल टैंक में डाल सकते हैं। और अगर आपको ये जानना है कि मतलब बाइक में कितने पेट्रोल के साथ कितना लिक्विड यूज़ करना है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं।